Hello friends, welcome to our YouTube channel. और आज अपने करेंगे धान के कुछ क्वेश्चन। अपने फर्स्ट पार्ट में दस क्वेश्चन किए थे जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण थे, तो आज अपने उससे आगे के क्वेश्चन करेंगे, जिसमें अपना इलेवन क्वेश्चन है, nitrogen use efficiency in rice is. जो राइस की नाइट्रोजन यूज एफिशिएंसी है उसको यूज में प्रयोग में प्रयोग में लेने की जो क्षमता है वो कितनी है नाइट्रोजन को। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन है पंद्रह से बीस परसेंट, पचास से सत्तर परसेंट या सिक्सटी फाइव परसेंट या तीस से चालीस परसेंट। तो इसका सही आंसर होगा तीस से चालीस परसेंट। जितनी नाइट्रोजन अपने धान की फसल में देते हैं उसका तीस से चालीस परसेंट ही ये यूज़ में लेता है, इसकी इतनी ही एफिशिएंसी है, क्षमता है। एफिशिएंसी को हिंदी में बोलते हैं क्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the cross plugging the young rice crop four weeks after sowing with country plug is called. जो फसल की मतलब अपने धान की खेत, धान के अपने ट्रांसप्लांटिंग कर देते हैं खेत के बाद, उसमें जब फसल चार वीक की हो जाती है, एक मंथ की हो जाती है, तो उसमें क्रॉस प्लगिंग करते हैं, तो उसको कंट्री प्लग से करते हैं वो, तो उसको क्या कहते हैं? तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन है वीडिंग, पडलिंग, बुशनिंग या फिर ब्लाइंड होइंग। तो इसका आंसर होगा तीन नंबर बुशनिंग। तो फ्रेंड्स ये बुशनिंग अपने क्यों करते हैं, इसे क्या होता है, एक तो वीड कंट्रोल होता है, वीड कंट्रोल के लिए करते हैं। एंड सेकंड करते हैं भी अपने क्या है कि सोइल के अंदर जो एरेशन है वो बढ़ जाए, वायु का संचार अच्छे से हो, वायु का सं-, वायु का संचार अच्छे से हो, वायु संचार के लिए भूमि के अंदर। और वीड को हिंदी में बोलते हैं खरपतवार, खरपतवार नियंत्रण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, mimicry weed of rice is. Rice का, धान का मिमिक्री वीड कौन सा है? तो फ्रेंड्स मिमिक्री वीड कौन सा होता है पहले मैं आपको ये बता दूं। मिमिक्री वीड वो होते हैं कि जैसे फसल, ये धान का प्लांट है, जैसे आपको दिख रहा होगा धान की पिक है, तो जो मिम-, जिसका वीड होता है ना, मिमिक्री वीड है, वो भी सेम टू सेम ऐसा ही होता है। जब इसके अंदर पुष्प आते हैं तभी पता चलता है भाई ये खरपतवार का पौधा है और ये मुख्य फसल का पौधा है। उसमें अपने डिफरेंस नहीं कर सकते। ये सोच लें जैसे फसल अपनी मतलब ये थोड़े टाइम की हुई है तो कुछ खरपतवार तो होते हैं उनकी पत्तियां अलग होती है तो अपने निकाल देते हैं उनको, तो इनको अपने स्टार्टिंग टाइम में फसल मुख्य फसल से नहीं निकाल सकते क्योंकि पता ही नहीं चलता भाई ये मुख्य अपने फसल का पौधा है या फिर वीड का है, खरपतवार का पौधा है, तो उन्हें बोलते हैं मिमिक्री वीड। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन है अपना फेलरिस माइनर, एविना फेटुआ, एकाइनोक्लोआ स्पीसीज या फिर सत्यानाशी। तो इसका आंसर होगा थ्री नंबर एकाइनोक्लोआ स्पीसीज। ये सेम टू सेम धान के पौधे का जैसा होता है। फेलरिस माइनर है, ये वीट का है।
वीट का भी मिमिक्री वीड है। और जो एविना फेटुआ है ये जई का है, ओट का, जई को इंग्लिश में बोलते हैं, ओट का मिमिक्री वीड है। एंड सत्यानाशी है, ये ऑब्जेक्शनेबल वीड है मस्टर्ड का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Most widely use post emergence herbicide in rice. धान के अंदर जो सबसे ज़्यादा यूज करते हैं अपने पोस्ट एमरजेंस हर्बिसाइड, हर्बिसाइड वो होते हैं वीड को कंट्रोल करने, करने के लिए अपने यूज़ करते हैं। खरपतवार के लिए, खरपतवार के लिए जो हर, अपने यूज स्प्रे डालते हैं उसे बोलते हैं वीडिसाइड, वीडिसाइड बोलते हैं, फिर हर्बिसाइड बोलते हैं। तो इसको, इसमें है जो अपना ऑप्शन है प्रोपेनिल, ये फ्रेंड्स इसमें स्पेस नहीं है, प्रोपेनिल, स्टाम ऑफ चौंतीस या फिर बोथ दोनों। तो इस, इसका आंसर होगा दोनों। प्रोपेनिल का ही दूसरा नाम स्टाफ, स्टाम ऑफ चौंतीस है। दो पोस्ट एमरजेंस कौन से होते हैं कि फसल उगने के बाद में अपने जो यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है test weight of rice. Rice का टेस्ट वेट कितना है? तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि टेस्ट वेट क्या होता है। एक हज़ार दानों का वजन, एक हज़ार सीड्स का वेट, एक हज़ार दाने ले लेते हैं गिन के और उनका वजन करते हैं तो उसे बोलते हैं टेस्ट वेट। तो इसमें अपना फर्स्ट ऑप्शन है पच्चीस ग्राम, सेकंड इक्कीस ग्राम, थर्ड चालीस ग्राम या फोर्थ है पाँच से सात ग्राम। तो इसका आंसर होगा फर्स्ट नंबर पच्चीस ग्राम। और इक्कीस ग्राम होता है बासमती का, बासमती का टेस्ट वेट होता है और चालीस ग्राम होता है वीट का टेस्ट वेट। आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछते हैं इससे ही क्वेश्चन और अपने कन्फ्यूज हो जाते हैं, अपने भूल जाते हैं भी किसका क्या है, तो आप अच्छे से याद रखिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है mutant dwarf varieties of rice. Rice की म्यूटेंट ड्वार्फ वैरायटी कौन सी है? इसमें फर्स्ट है पी आर एच टेन, जगन्नाथ या फिर सतारी या फिर बोथ बी एंड सी। तो इसका आंसर होगा D number both B and C. तो फ्रेंड्स म्यूटेंट वैरायटी कौन सी होती है जो म्यूटेशन द्वारा डेवलप की होती है? म्यूटेशन को हिंदी में बोलते हैं उत्परिवर्तन। ओके फ्रेंड्स, और उत्परिवर्तन क्या होता है? उत्परिवर्तन होता है कि जब किसी जीन के डीएनए में कोई स्थायी परिवर्तन होता है, जब किसी जीन के डीएनए में स्थायी परिवर्तन होता है उसे बोलते हैं म्यूटेशन, और म्यूटेशन से ही बना है म्यूटेंट ड्वार्फ वैरायटी। तो आप याद रखिएगा इसको अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the seed rate of rice by drilling method sowing. Drilling method के अपने ड्रिलिंग मशीन द्वारा सोविंग करते हैं तो उसमें अपने कितनी सीड रेट रखते हैं? तो इसमें अपना आंसर है हंड्रेड के जी प्रति हेक्टेयर, साठ किलो प्रति हेक्टेयर, पंद्रह किलो प्रति हेक्टेयर या फिर डेढ़ से तीन किलो प्रति हेक्टेयर। तो इसका आंसर होगा सेकंड नंबर साठ किलो प्रति हेक्टेयर। सौ किलो रखते हैं ब्रॉडकास्टिंग में।
ब्रॉडकास्टिंग में मतलब छिड़काव, छिड़कने विधि से जब अपने सोइंग करते हैं तो उसमें पंद्रह किलो रखते हैं हाइब्रिड की। जब हाइब्रिड बीज की सोइंग करते हैं तो पंद्रह किलो रखते हैं और ये डेढ़ से तीन किलो प्रति मीटर स्क्वायर है। तो ये जब डेपोग मेथड से करते हैं तो उस टाइम ये डेढ़ से तीन किलो प्रति मीटर स्क्वायर रखते हैं, ना कि हेक्टेयर। याद रखिएगा आप इस चीज़ को भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, mat type nursery is related to crop. Mat type nursery कौन सी फसल के रिलेटेड है? तो फर्स्ट है वीट, सेकंड है राइस, थर्ड है टोबैको, फोर्थ है मेज। तो फ्रेंड्स मेज की नर्सरी तैयार नहीं करते, वीट की भी नहीं करते, तो इसका आंसर होगा राइस, सेकंड नंबर। ये क्वेश्चन पूछा गया है, दो तीन एग्जाम में पूछा गया है, नेशनल सीड कॉरपोरेशन में पूछा गया है, प्री पीजी के अंदर पूछा गया है, तो आप याद रखिएगा इस क्वेश्चन को। बा, बाकी भी रिपीट हो सकता है ये दूसरे एग्जाम में भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, most critical stage of water for rice. Rice के लिए जो पानी की मोस्ट क्रिटिकल स्टेज है, क्रिटिकल को बोलते हैं क्रांतिक, जो वो स्टेज कौन सी है? तो फर्स्ट है टिलरिंग, सेकंड है बूटिंग, थर्ड है डो एंड फोर्थ है नन। तो इसका आंसर होगा बूटिंग। बूटिंग को फ्लोरिंग भी बोलते हैं, flowering. Okay friends, next question है, gene responsible for dwarfness in rice. Rice के लिए जो जीन रिस्पॉन्सिबल है बौनेपन के लिए वो कौन सा है? तो इसका फर्स्ट ऑप्शन है नोरिन, ये नेरिन नहीं है नोरिन है फ्रेंड्स, नोरिन, डीजी वूजिन, जाया या फिर पेनिकल। दो जो बौनेपन के लिए जो जीन उत्तरदायी है वो है D G Wu gene, second number answer होगा इसका। जया फ्रेंड्स ये एक वेराइटी है एंड पेनिकल क्या है, ये पुष्पक्रम है राइस का। राइस का जो पुष्पक्रम है, जैसे आप नीचे यहाँ पे देख रहे होंगे ये जैसे पुष्पक्रम है तो इसको बोलते हैं पेनिकल। तो ओके फ्रेंड्स, अगर आपको ये क्वेश्चन की सीरीज अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर करना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब करना, जिससे आगे भी आपको वीडियो जो भी हम डालें उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you so much.